ग्रेहना मादिर आदित्यो लोक लक्षणा कारक विशम स्थान संभुताम पीडाम दहनू मेरवी बोलिये भगवान सूर्य नारायन की चेश भक्त जनो सूर्य अथवा सूरच सौर मंदल की केंदर में स्थित एक ग्रेहे हैं जिनके चारों तरफ अन्य आठ ग्रेहे परिक्रमा लगाते रहते हैं भगवान सूर्य देव नारायन को वेदों में जगत की आत्मा का हगया है भक्तों समस्त चराचर जगत की आत्मा भगवान आदित्य नारायन ही हैं सूर्य से ही इस प्रित्वी पर जीवन है यहे आज एक सर्व सामान्य सत्य है भक्तों वेदिक काल में आर्य सूर्य को ही सारे जगत का करता धरता मानते थे भग्वान सूर्य का अर्थ है प्रेणा देने वाले तथा प्रकाश करने वाले रिगवेद में इन्हें सभी देवताओं का अधिपती माना गया है तो भक्तों आज इस संगीत मैं गाथा के माध्यम से मैं आपको सुनाने जा रहा हूं भग्वान सूर्य देव की वो पावन संगीत मैं कथा जिसे सुनकर आपको ग्यात हो जाएगा के भग्वान सूर्य देव नारायन में अपना देव रूप कैसे धारण किया था तो भग्वान सूर्य देव नारायन की परम प्रकाश को अपने हृदय में समाते हुए मेरे साथ सुनिये भग्वान सूर्य की ये पावन संगीत मैं कथा जो पूर्व दिशा से हो के उदित अंदकार मिटाते हैं हां अंदकार मिटाते हैं मा अदित पोत्र श्री सूर्य देव की गाथा गाते हैं हम कथा सुनाते हैं वो जोती स्वरूप है कैसे देवता रूप में आते हैं देवता रूप में आते हैं मा अदिति पूत्र शी सूर्य देव की गाथा गाते हैं हम कथा सुनाते हैं शी सूर्य देव भगवार करते सब का कल्यार पावन कथा कुछ इस प्रकार से है भक्तों देवता और असुर आपस में सदा संग्राम करते रहते थे आपस में सैदेव लडाई किया करते थे यहां तक कि उनके इस बार-बार के संग्राम से देव गुरु ब्रहस्पती और दैत्य गुरु शुक्राचारे भी परेशान हो चुके थे आखिर कोई उपाय सोचे तो क्या सोचे देवता भी आपस में परामश कर रहे हैं और असुर भी परामश कर रहे हैं दोनों की शक्तियां युद्ध करकर के शीन हो रही हैं। परंतु असुरों ने त्रिदेवों का तप करकर के उनसे अनेक अनेक शक्तियां प्राप्त कर ली भक्तों। और एक दिन ऐसा घंगोर युद्ध किया देवताओं से के उन्हें युद्ध में परास्त कर दिया। देव राज इंद्र को स्वर्ग विहीन कर दिया जो देवी देवता बंदी बन सकते थे उन्हें बंदी बना लिया बाकियों को मार कर स्वर्ग से भगा दिया अब आगे क्या कथा है भक्तौौ। सुर्य देव नारायन के चरणों का ध्यान लगाते हुए आईए सुनते हैं देव असुर भारी थे करते आपस में उत पात दोनों एक दूजे को देते युद में भगतों मात तप करके घन घोर असुर ने भारी बल पाया देवताओं को असुरों ने फिर युद में हराया स्वर्ग पे भी असुर अपना अधिकार जमाते हैं वो अधिकार जमाते हैं मा अधिति पोत्र श्री सूर देव के गाथा गाते हैं हम कथा सुनाते हैं श्री सूर देव भगवार करते सब का कल्यार श्री सूर देव भगवार भक्त जनों सभी देवता इंद्र के ने त्रत्तों में स्वर्ग से अधिकार विहीन होकर इधर उधर भटक रहे हैं कभी भगवान शिव के पास जाते हैं तो कभी भगवान विश्नु के पास श्री ब्रह्मा जी के पास जाकर भी उनके हात केवल निराशा ही लगी अब देवता क्या करते अपनी माँ अधिती की शरण में पहुँचे अधिती की शरण में आकर सभी देवता हाहा कार कर रहे हैं और अपनी माता से पुकार लगा रहे हैं हे मां हमें इन असुरों से बचाईए हमें हमारा स्वर्ग वापस दिलवाईए देवताओं की कातर प्रार्थना सुनकर मां अदिती की आँखों में आशु आ गए भक्तों वो भी सोच रही हैं के भला किस प्रकार से मैं अपने पुत्रों की सहता करूँ टहलते टहलते महल के जरोखे पर आती है भक्तों और सामने क्या देखती है के भगवान सुर्य देव पूर्व दिशा से उदित हो रहे हैं धीरे धीरे जगत में प्रकाश फैल रहा है श्रिस्टी में उर्जा का संचार हो रहा है उपते सुर्य को देखकर मा अदिती के मन में अचानक एक विचार घर कर जाता है भक्तों और वो विचार क्या है भगवान अदित्य नारायन का नाम जबते जबते मेरे साथ सुनिये आगे की पावन का था पूर्ब दिशा से आते सुर्य को अदिती ने देखा देखते ही मा के मन में तो एक विचार कौन धा क्यों ना सूर्य देव मेरी संतान बन जाए करी प्रार्थना पुत्र रूप में गर्भ में आए देवी देवता सुन सारे हैरत में आते है सब हैरत में आते है मा अदित्य पूत्र शी सूर्य देव की गाथा गाते है हम कथा सुनाते हैं श्री सूर्य देव भगवान करते सब का कल्यार उकते हुए भगवान सूर्य देव नारायन को देखकर माहदेती के मन में विचार कौन धा क्यों ना ये शक्ति पुंज जो सारी स्रिस्टी में उर्जा भर रहा है ये मेरा पुत्र बन जाए यदि ये मेरा पुत्र बन जाएगा तो मैं इसे इन देवताओं का अधिपती बना दूँगी और इसके तेज के आगे समस्त असुर नस्ट हो जाएंगे यह सोच कर मा अधिती ने भगवान सूर्य देव नारायन का घंगोर तब प्रारंब कर दिया भगतों यहां तक की उनके पती महरिशी कश्चप ने उन्हें बहुत समझाने का प्रयत्न किया कि तुम अपने गर्भ में सूर्य देव का तेज सहन नहीं कर पाओगी परन्तु मा अधिती थी कि उन्होंने तो मन में ठान लिया था कि यदि पुत्र होगा तो सूर्य ही होगा गनगोर तब किया भक्तों और भगवान सूर्य देव को मा अधिती को तर्शन देना ही पड़ा आकर मा से वर्दान मांगने को कहते हैं तो मा वर्दान में वही मांगती है जिस प्रेणा से उन्होंने तब किया था बोली हे भगवान सूर्य देव नारायन यदि मेरे तब से प्रसन्न है तो मेरे गर्भ में आ जाई ये भगवन और मेरे पुत्र के रूप में जन्म लीजिए सूर्य देव जानते थे यह कार असाध्य है पर असंभव नहीं सो उन्होंने तथास्तु कह दिया भक्तों और मा अदिती के गर्भ में आ गए मा अदिती के तब कबल इतना था कि पूरे एक वर्ष तक भगवान सूर्य देव को अपने गर्भ में रखा और उचित समय पर देदिप्यमान पुत्र के रूप में भगवान सूर्य ने मा अदिती के गर्भ से जर्म लिया भक्तों देवी देवता मिलकर जैकार लगा रहे हैं सूर्य देव से करी प्रार्थना गर्भ में आओ आकर मेरे गर्भ मेरी संतान बन जाओ अदिती मा कोवर दी और गर्भ में आएं तेक वर्ष पस्चात पुत्र के रूप में जाएं सूर्य जनम पे अगतों सारे फिर हर शाते हैं जै जैकार लगाते हैं मा अदिती पूत्र श्री सूर्य देव के गाता गाते हैं हम कता सुनाते हैं श्री सूर्य देव भगवार करते सब का कल्यार भगवान सूर्य देव नारायन ने मा अदिती के गर्भ से उत्र रूप में जन लिया भकतों सभी देवी देवता मिलकर सच्च रिदे से भगवान सूरी देव की जय जय कार कर रहे हैं अपने तप के बल पर अपने तेज के बल पर भगवान सूरी देव नारायन जन्म लेते ही अपने वास्तविक आकार में आ गए उन्होंने पूर्ण रूप से एक देवता का रूप धारण कर लिया अब तक जो शक्ति पुंज के रूप में देखे जाते थे पूजे जाते थे वो अब साक्षा देवता स्वरूप सब के सनमुखणे है मा अदिती ने उन्हें सभी देवताओं का अधी पती बना दिया भक्तों और आज्यादी हे पुत्र इन असुरों ने तुम्हारे भाईयों को सभी देवी देवताओं को स्वर्ग से विहीन किया हुआ है जाओ युद्ध भूमी में जाओ पुत्र और अपने तेज का बोचमतकार दिखाओ जिसे देखकर ये सारे असुर परास्त हो जाएं श्री सूरे देव भगवान ने देवताओं की सेना तैयार की भक्तों और अपने तीर धनुष तलवार लेकर युद्ध भूमी में असुरों से लड़ने हे तुछ चले गए सारी स्रिस्टी अब हैरत से देख रही है कि इस युद्ध का क्या परिणाम होने वाला है सूर्य देव के नेत्रत में देव से ना आई असुरों से फिर युद्ध का वो आवान लगवाई देव असुर फिर एक दूजे के सनमुकते आए तीर पतीर चलाए भगतों भाले चमकाए युद्ध भयंकर दोनों फिर लड़ने लग जाते हें मा अदिति पोत्र शी सूर्य देव के गाता गाते हें हम कथा सुनाते हें शी सूर्य देव भगवार करते सब का कल्यार शी सूर्य देव भगवार भगवान सूर्य देव के नेत्रत्व में देव सेना ने ऐसा भयंकर युद्ध किया भकतों के असुरों की सिट्टी पिट्टी गुम हो गई जो शक्तियां उन्होंने तब करकर के अरजित की थी वो देवताओं के सनमुक जाकर भगवान सूर्य के सनमुक जाकर उनके चर्णों में प्रणाम करती और विलुप तो हो जाती अब असुरों के पास ऐसी कोई शक्ति नहीं थी जो देवताओं को परास्त कर सके सो सभी असुर घुटनों के बल बैठ गए भकतों और दोनों हाथ जोड़कर भगवान सूर्य से प्राण दान मांगने लगे दयानिदी भगवान सूर्य देव नारायन ने सभी को प्षमा कर दिया परन्तु उस से पहले उन्होंने असुरों से स्वर्ग का अधिकार वापस ले लिया इंद्र देव को फिर से स्वर्ग के सिंगासन पर बिठाया सभी देवी देवता जो कैद में थे उन्हें मुक्त कराया और उन्हें अपने अपने उचित स्थान पर पहुँचाया फिर भगवान सूर्य देव नारायन मा अधिती के सनमुक महुचे और उन्हें वापस से तेज पुंज बन जाने की प्रार्थना करने लगे मा अदिती ने एक बार फिर भगवान सूरे से प्रार्थना की के हे पुत्र तुम तेज पुंज तो बन जाओ परन्तु तुम्हारा ये देव स्वरूप भी सदा सदा मेरे पास रहे मुझे ऐसा वर्दान दो भगवान सूरे देव ने ऐसा ही किया भगतों तेज पुंज बन कर आज भी वो सौर मंडल में स्थित्हें नव ग्रहों में सर्वस्रेश्ट हैं सारे ग्रहें उनकी परिक्रम्मा लगाते हैं तथा उनी से उर्जा प्राप्त करते हैं और देवता के स्वरूप में भी भक्त जन्म भगवान सूरे देव की आराधना करते हैं तो आप भी यदि जीवन में समस्त सुख भोगना चाहते हैं और अंत में भगवान सूर्य के चर्णों में स्थान प्राप्त करना चाहते हैं तो हर अभिवार को भगवान सूर्य देव को तामबे के लोटे में अर्ग दीजिए अक्षत चंदन पुष्प चड़ाईए गुड इत्यादी का भोग समर्पित कीजिए फिर देखिए कैसे भगवान सूर्य देव आपके जीवन में सदा सदा खुशियों का प्रकाश भर देंगे दोनों हाथ खोल कर सच्ची सद्धा से एक बार मेरे साथ जैकारा लगाईए बोलिए भगवान सूर्य देव नारायन की सूर्य देव ने तेज को अपने ऐसा चमकाया असरों की सेना को स्वर्ग से मार भगाया आदित्य का नाम प्रभु मैया से पाए हैं अधिति मा के चर्णों चंदन तिलक लगाए हैं देवि देवता मिल करके जैकार लगाते हैं मा अधिति पुत्र शी सूर्य देव के गाथा गाते हैं हम कथा सुनाते हैं शी सूर्य देव भगवार करते सब का कल्यार शी सूर्य देव भगवार